नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि UPPCL 4102 POST के लिए ऊर्जा मंत्री ने जोर दे दिया है और जैसा कि आप जानते हैं कि 2022 में चुनाव है, तो इसको देखते हुए आपकी जो 4102 POST है वो कहीं ना कहीं जो है निकल के सामने आ रही है। तो फ्रेंड आप जानते हैं कि अभी जो है 9 तारीख से धरना प्रदर्शन जारी किया गया था, जिसमें जो है काफ़ी बातों को जो है ऊर्जा मंत्री से बात हुई है और 4102 POST भी जो है आप लोग का ये भर्ती जो है देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड मैं आपको जो है कुछ मेरे पास अपडेट आई हुई है, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि आपकी जो भर्तियाँ हैं वो कहीं ना कहीं निकल के सामने आ रही है। अगर आप UPPCL में जॉब करना चाहते हैं या यूपी से आप बिलोंग करते हैं या अदर राज्य से भी बिलोंग करते हैं, तब भी आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा ताकि फ्रेंड आपको सारी अपडेट मिल सके। और फ्रेंड आप जानते हैं कि मैं जो भी जानकारी देता हूँ वो रियल देता हूँ, कोई नौ कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन मैं नहीं देता हूँ। तो फ्रेंड मैं इसी पे आप लोग को दिखाने चला हूँ कि आप लोग बस अच्छे लास्ट तक वीडियो को बने रहिएगा ताकि सारी अपडेट आपको मिल सके। और चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल से जुड़ना मत भूलिएगा। तो हम लोग देखते हैं फ्रेंड UPPCL की जो न्यू अपडेट है वो क्या है। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं ये पेपर का कटिंग है। इसमें देखिए बोला किया गया कि बिजली निगमों में रिक्त पदों को जल्द भरा जाए, उपभोक्ता परिषद। मतलब देखिए इसमें जो है अभी ये पेपर का कटिंग है, देखिए इसमें बोला किया गया कि राज्य विद्युत उपभोक्ता परिषद ने बेहतर बिजली व्यवस्था व उपभोक्ता सेवा के लिए सरकार से बिजली निगमों में सभी रिक्त पदों पर तत्काल भर्ती की मांग की है। परिषद का कहना है कि प्रदेश में उपभोक्ता की संख्या के अनुपात में बिजली कर्मियों व अभियंताओं की संख्या काफ़ी कम है। राष्ट्रीय मानक के अनुसार 1000 उपभोक्ता पर दो दशमलव पैंसठ कार्मिक होने चाहिए, लेकिन प्रदेश में यह महज एक दशमलव चौंतीस ही है, यानी राष्ट्रीय औसत से आधे कार्मिकों के बलबूती बिजली व्यवस्था चल रही है। ऐसे में बिजली निगमों का कामकाज प्रभावित हो रहा है। उपभोक्ता परिषद के अध्यक्ष अवधेश कुमार वर्मा ने बुधवार को उन्होंने कहा कि प्रदेश में बिजली उपभोक्ता की संख्या तीन करोड़ से ऊपर पहुंच गई है, जबकि अधिकारी लाइनमैन टीजी टू, दो सहायक लेखाकार व अभियंता व सहायक अभियंता के रिक्त पदों पर अविलंब भर्ती शुरू कराई जाए। साथ ही जिन पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा कराई जा चुकी है उसके नतीजे वर्मा ने नतीजे भी निकाले जाएं। वर्मा ने कहा कि युवा लाखों ट्वीट करके बिजली निगमों में रिक्त पदों को भरने की मांग कर रहे हैं, लेकिन उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। वर्मा के मुताबिक ऊर्जा मंत्री ने आश्वासन दिया है कि प्रबंधन इस मुद्दे पर विचार करेगा। तो बात की जाए फ्रेंड, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊर्जा मंत्री ने की मांग, कहा राष्ट्रीय औसत से आधे कार्मिकों के बलबूते चल रही व्यवस्था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टीजी टू के 608 पदों की भर्ती का परिणाम घोषित करने और छः सौ इकतालीस सौ दो पदों की बहाली की मांग। मतलब 25 दिन से धरने पर बैठे हैं, निकले निकाले गए टीजी टू तीन वर्ष की सेवा के बाद निकाले गए 600 से ज़्यादा टीजी टू के कार्मिक होते हैं।
25 दिन से लखनऊ स्थित इको गार्डन में धरने पर बैठे हैं। इनका कहना है कि पावर कॉरपोरेशन व विद्युत सेवा आयोग की गलत नीतियों के चलते इनकी सेवाएं समाप्त कर दी गई हैं। इन लोगों ने अदालत का दरवाज़ा खटखटाया। सुप्रीम कोर्ट ने पावर कॉरपोरेशन की अपेक्षा की है, अगर रिक्तियों रिक्तियां हो तो उन पर नियमानुसार इनका समायोजन किया जा सकता है, लेकिन कॉरपोरेशन प्रबंधन ने कुछ नहीं किया। आंदोलनकारी टीजी टू ऊर्जा मंत्री से भी गुहार लगा चुके हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो हुई। इनका आंदोलनकारियों ने समायोजन की मांग करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र भेजकर कर्मचारियों के प्रतिनिधियों से मिलने के लिए समय देने का अनुरोध किया है। तो फ्रेंड, बात की जाए सबसे पहले जो 25 दिन से धरने पर बैठे हैं टीजी टू, ये कौन से हैं, पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो संविदा पर टीजी टू में कार्य कर रहे हैं बेसिल के जरिए, या बहुत से ऐसी कंपनियां हैं जिनके जो है संविदा पे इसमें भर्ती कराई गई हैं, तो वो जो है पंद्रह दिन से इनको मतलब पच्चीस दिन से ये धरने पे बैठे हैं इको गार्डन में। और बात की जाए तो ये पहले से मतलब जो है काम कर रहे थे, तो इनको बाहर कर दिया गया है, इसी वजह से लोग धरने पर बैठे हैं। और बात की जाए तो जो है ऊर्जा मंत्री से जो बात हुई है वो जो है आश्वासन दिए कि बहुत जल्द जो है आप लोग का मतलब 608 पोस्ट, इसमें तो नहीं बोला गया है, लेकिन जो है 608 पोस्ट और जो आपकी इकतालीस दो पोस्ट है वो बहुत जल्द देखने को मिलेगी। तो ये सारी बातें जो है इसमें अवधेश कुमार वर्मा जी, जी ने उनसे बात की है। कुछ पेपर का कटिंग यहाँ पे कट गया है, नहीं तो मैं आपको दिखा देता फ्रेंड, मेरे पास जो है सही से इसमें नहीं है। और जैसा कि आप जानते हैं मैं जो भी अपडेट देता हूँ वो रियल देता हूँ, कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं देता हूँ। और फ्रेंड आप लोग भी जानते हैं कि इकतालीस सौ दो पोस्ट तो नहीं आएगी, लेकिन आप जानते हैं 2022 में जो चुनाव है 2000 से लेकर 3000 के बीच में आपकी बहाली आने को मिल जाएगी। और चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले समय में आपको ऐसे ही अपडेट हमारे चैनल के द्वारा मिलती रहे। So thanks for watching and bye bye.